लो गाईज, असलाम लेकुम, वेलकम बैक टू माई चानल, स्वागाते आप लोगा फिर से एक नए वीडियो में, सबी बज़ रहे हैं रात के साथ, असलाम लेकुम गाईज, और अभी हम लोग जा रहे हैं, तरगाय शरीफ, और आज हमाराजमे शरीफ में लाश्टे है, तो पड़ेगा ना, तो इंशाला, पजागर इपन वाशा में फिर से बुलाएं, और फिर से जल्दी आएंगे, और चले चलते हैं, नीचे एप लोगा जारें लिफ्ट से नीचे, और दिखाते हैं आप लोगो नोगो बहुत मस्त होता है, और यहां लगता है कि रात में बने रही है हमाने वीडियो में, यह देखे सामने में ही जो लाइट नजर आ रही है, वो है दरगा शरीक का में गेट, और यह देखो भाई, क्या मस्त नजारा होता है नाइट का, बहुत सारी दुकाने हैं, यहां पर और सारी दुकाने सजी रहती है, यह आप लोग देख बहुत सारी होटेल, गेस्ट हाउस, और बहुत सारी मिठाई की दुकाने, सभी सजी बड़ी रहती हैं, और नाइट का विव तो भाई, क्या मस्त रहता है, बहुत ही ऑसम है, नाइट का यहां पर भी हो दरगा शरीक के पास, और नाइट में भी काफी बीड होती है, वो नाइट का अब ज़ा根 पर इन समख पूंग चुक्त है, दरगाशा एपको मेंड गेट के पास, यह देखो, इधर यदर भी एक रोड गया और एक रोड इधर पूदया, और यहदर जिर्फ का में पूर्ट अरभी चादर पूल की दुऊचान आ मिठाई की दुऊच़ान और इस साइड तब चादर और फूल की दुचाना बार है और नायटमे विव है का बहुत ही अच्छा होते है बहुत ही अच्छा लगता अफ तो आप लोग आओ तो नाइट मेँ अगुमने में दो ऑना बूलना तो नाइट की आनगेश हेँ घंमन 不知道 है लाइबthink का भी मेंगेट के मिडूत है दे क्रिखते हैं देखलें बिखाते हैं रात का भी ओप लोगों को देखें माशालला से बहुत ही बीड़ रहती है हमेशा है इनी टाइम आपको भीड़ देखने को मिलेगी और यह देखें यहां अंदर भी पूल और चादर की दुकाने वगारा है इस decorat मजारा होता है यहां पे… यह साम से इन जएऔर दो बार तो जरूर और ऐना चानिया है और यह रहे रहें यहां पूंद दर्वाजाए हमेशा Lisa और यहां और bilmiyorum माशालव माशालला की और नियार आथ ऑफ सूर आथ अर देखें देखिए है जमेर दर्गा का में गेट बुलन गेट और इधर से दाहिने आएंगे न तो इधर है बड़ी डिग और दाहिने साइड जाकर इस साइड है फ्रेंड इस पर मैंने इस पर इसली व्लॉक बनाया है वो आएगा क्या हुआ रहा है यह देखिए देख तयार है वह है चलकर दिखाते हैं ओधें पहलो है है यहे माशाललह छोटी वाली देख बनने के लिए इसे पानी डाला जा रहा है थी माशाला बहुत ही बढ़ी है एग इस बहुत ही वरी है माशाललह तेखिए अच्छित अ माशालला आप लोग देखें यह जो छोटी वाली देग है वह उसमें भी मीठवा चावल बनने के लिए तियार हो रहा है फानी बगारा डाला जा रहा है यह देखें फानी भी इसमें पाइप से डलता और बहुत ही बड़ी देग है इसमें 220 केजी चावल एक साथ पड़ सकता है यह है बड़ी देग चलते हैं उपर और दिखाते हैं आप लोगों को यह देखें माशाला यह है अजमेर दरगा के अंदर की बड़ी देग और इसमें तीन-चार महिनों में एक बार ही मीठे चावल पकाया जाते हैं और वो जो छोटी देग है उसमें लगवक डेली ही बनते हैं उसमें डेली मीठे चावल पकते हैं और डेली लंगर बनता है तो फ्रेंड्स चलते हैं बीचे और चलकर आप लोगों को दिखाते हैं और एक चीज़ और जानतारी देते हैं अगर आपको डेग में डालने का कोई समान अगर लेना हो तो यहां सारा समान अभेलेबल रहा है चावल च्वाड़ा गोड़ गड़ी मिस्री सुखा मेवा सबी चीज़ यहां से लेकर आप डाल सकते हैं और यह देखें यह हुद्र गरीब नमाज का दरगा सुभानल्ला क्या कहना और यह देखें इधर रहे फूल और चादर की दुकाने आप अगर बाहर से नहीं लेते ह यहां अंदर में भी अवेलेबल है यहां से आप खरीब सकते हो और हुदूर गरीब नमाज के रोजे पर पेश कर सकते हो और मशल्ला यह देखें इधर है वजू खाना कफी बड़ा है और यह देखें और इसकी साफ सफाई का भी बहुत ही ख्याल रखा जाता है इसका पान यह है वो गेट जहां से हुदूर गरीब नमाज के दरगा में अंदर इंटर होते हैं और यह देखिए राद का नजारा माशालला बहुत ही खुबसूरत है और यहां भी तस्वी टूपी का दुकान और यह देखिए हुदूर गरीब नमाज में तुललह की बीबी साही वहा अगरीब नमाज के दरगा का एक्जिट भूने का रास्ता फूल शी मेगरा पेश करके और मजार अंदर ही है आप जयारत करके यहीं से होते हैं और यहां देखिए यह बाबा फरीद गरीद कर रहमत लेह का दर्गार शरीफ मजार शरीफ जहांगर समाइब एक जढ़ा है क्या लोग मनीट मांगता वही लोग जाते हैं यहां पे लोग मनीट अपनी मांगरी अब देख लेगा इस मार्शाललाव देखे नादने भी गईगे जाके अपनी मनित मांग रही है और एक धागा बांदेंगी वहां पर इदर से बी अंदर जाते हैं यह अंदर जाने का रास्ता आप मार्शाललाव देखिए अंदर बहुत ही खुशूरत है यह देखिए अंदर पूरी चांदी का बना हुआ है यह देखे हैं माशालला हुजूर गरीब नमास सरकार का दर माशालला यह देखे हैं हुजूर गरीब नमास सरकार का दर्ब मुबारक और यह देखे हैं कितनी भीड रहती है हमेशा यहां पर रात में भी काफी चहल पहल दर्गा पे और बाहर भी बाहर भी आप देखेंगे ना तो बाहर भी काफी भीड रहती है यहां कभी आपको सन नाटा नहीं मिलेगा हुजूर गरीब na मवास के दर्बार की यह काथा statements यह कभी भी आपको खाली नहीं मिलेगा देखने को हमेशा यहां पे भीर रहती है यह देखा इंग कितनी भीर और आफिर जाते हैं मशल्लाद प्रेबी जा रहे हैं कि आज ठुदा लेट भी हो गया शल्लाइब कि अमोग नियाग गें है यह नहीं है कि अधियों चलते हैं अला अथि अधर शॉर्ज नूरे से दोगा करने की है दोगार नहीं अंदर का सब्सुनिट है नहीं जारे हैं अंदर में तो उसे हैं भीकर कराओं से हिरे यह हैं उसे हिरे से अफिरिए और विद्यों दोगे हैँ यह देखें माशाललाह जाईदीनों की भीड खितनी है और यह जगह यहां से सामने हुदूर वरीब नमाज का गुंबध दिखता है और यहां पर सुबद और शाम के वक्त वाली होती है अभी नहीं हो रही है लेकिन ये होती रहती है निकान और ये इवादत खाना यावर बैट कर लोग इवादत करते हैं और चलिए इस साइट से दिखाते हैं प्लोगों को ये देखें इदर और तों की भीड़ हैं सारी औरते इवादत में मश्गूल हैं और उधर वादा गरीब नमाज कर दरबार ये देखें आप लोग फ्रेंड्स और इधर सामने से ये है में गेट इधर से लोग लाइन लगते हैं अंदर जाने के लिए यहां पर जो खाजा मैंनुदीन चिष्टी हसन संजरी रहमत लाला का दरगा है ना उसी के जश्ट सामने में उनके खादिम का भी दरगा है मजार मुबारक शेखल मशाहिक सेयद मुहम्मद यादगार चिष्टी सुल्तान सब जवरी रहमत लाला यह फाजा गरीब नावाज के खादिम रह चुके हैं माशाललह और यहां पर उनकी मजार है यह देखे यह जो गेट है ना बाबे काद्रिया इस साइड आप आएंगे तो यहां पर जो मस्जिद है यहां से फाजा गरीब नावाज को मत नजर आ रहा है और इधर चलते हैं यह देखे इधर है और तो का वजू खाना और दर्चे दूसरा गेट भी है और यह देखे यह पानी का पतीला कितना ही अच्छा है और इसमें रखता आयतुल कुरसी लिखा हुआ है पूरे पतीले माय तो कुरसी लिखा हुआ है माशालला यह देखे लिए चलते हैं इस साइड पीने का पानी का टाइंग और चलते हैं इधर यह है अंजिमन कमीटी अंजिमन आफिस है यह और यह है दर्गा का दूसरा गेट है शायद दूसरा गेट है गेट नमबर पांच और इस दर्गा में टोटल गेट छे हैं और यह चलते हैं दिखाते हैं यह है अंजिमन आफिस दर्गा शरीफ का अंजिमन आफिस है यह और इधर भी फूल वगरा के दुकाने हैं यह हम लोग दर्गाय के पीछे तरफ आ गया है और यह देखिए इधर भी इधर से भी इंट्री है जो रासा ना इधर गेट नमबर चार है चलिए चलते हैं आगे दिखाते हैं अधर जितना भी है ना सारे खादिम लोग का हुजरा है यह देखें दोस्तों यह देखें यह जो मस्जिद है किया जाता है कि यहां पे दो रिकात नमाज पढ़कर जो भी दूआए मांगी जाती है माशाला कुबूल होती है अधर उसे कुबूल फरमाता है और यह देखें मस्जिद यह हुजूर गरीब नमाज का जो दरगा है जो दरगा जाने का में गेट है उधर से इस साइट यह च्छोटी च्छोटी बहुत सारी मजारे बनी हुई है यह देखें तो गाइस मैंने दरगा के अंदर की पूरी वीडियो बनाई है इसके पूरी जानकारी है कहांपर क्या है कितने गेट हैं इसमें कैसे आते हैं और बहुत ही अच्छी जान करी दिए है मैंने, ये व्लोग आएगा तो आप लोग कि महना बूले, इंशालला, काफी मेनत लगती है गाई, इसी आप हमारी वीडियो देखें और लाइक करें, और शेयर करें, बहुत जादा मेनत लगती है गाई, ये व्लोग बहुत जल्द आ